आजम बात करेंगे कि डायविटीज जैसी भहेंकर बिमारी से लड़ने में नीम क्या भूमेकाने बाता है नीम से किस तरह से डायविटीज ठीक कर सकते हैं लेकिन अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं क्या है तो आज ही कर लें बैल आइकन को जरूर प्रे घर के अंतर डायविटीक पेसेंट जरूर मिल जाएगा विश्वास्ते संगठन डायविटीज के अनुमान के अनुसार विश्व में हर साल डायविटीज के कारण करीब 16 लाख लोगों की जाने चली जाती है डायविटीज का दावा है कि 2030 तक डायविटीज दुनिया की गेटनी को नुकसान पहुँचा सकता है इसके पहचान में देरी और जागरुकता की कमी के चलते इसे काबू करना काफी मुश्किल हो जाता है डायविटीज के पेसेंट को खाने के प्रती सदा सचेत रहना पड़ता है मीठी खादे पैदार्थ, ड्रेंक्स, गेट से हमेशा दूरी बना की रखना जरूरी होता है एक डायविटीक डायट हमेशा हाइफ फाइवर हूर, कम्पलेक्स काब्स और प्रोटीन का बैलेंस होना जरूरी है ऐसे कई हैब्स और मसाले होते हैं जो आपको इस से लड़ने में हेल्प करते हैं जैसे मेति दाना आ बगबग पूरी भारत में पाया जाता है। इसका हर हिस्सा चिकित्स के गुणों से भरपूर है। नीम प्राचिन काल से ही भारत में ओशिदियों के रूप में काम मिलिया जाता है। नीम के पेड की पत्ती, फूल, बीज, फल, जड और छात किसी ने किसी ओशिदियों प्रियोग में लाए जाता है। इंफेक्शन, स्वेलिंग, फिवर, चर्म रोग या दातों की कोई भी प्रोब्लम हूँ सब में नीम का इस्तेमाल होता है। एक research के अनुसार, नीम diabetes को कंट्रोल करने में help करता है। Indian General of Physiology and Pharmacology के अनुसार, नीम कई रोगों को आने से रोकने में सक्षम है। अगर आप diabetic हैं, तो आप रोज नीम का juice पी सकते हैं। या फिर केवल नीम की पत्तियां भी चबा सकते हैं। नीम की पत्यां glycosides और antiviral गुणों से भरपूर होती है जो आपका blood sugar level balance करने में help होती है diabetes से ग्रस्त लोगों को कड़वे पैदार्थों का इस्तिमाल करने के लिए कहा जाता है नीम की juice में antibiotic गुणों वाले active ingredients पाये जाता है diabetes के लिए नीम का पानी और एक healthy काड़ा सेवन करने से diabetes की patient को बहुत फायदा होता है तो चले जान लेते हैं काड़ा और नीम का पानी बनाने के विधी नीम का पानी बनाने के लिए आदा लिटर पानी में 20 नीम की पत्तियों को 5 मिनट के लिए उबाले जब पानी गहरे हरे रंका हो जाए तो इसे चान कर एक कंटेनर में रख लें और दिन में तो बार इसका सेवन जरूर करें अब जानते हैं healthy काड़ा बनाने की विधी इसके लिए मेथिदाना पाउडर, जामून की बीज का पाउडर, नीम का पाउडर और करेला पाउडर को मिला कर मिक्स करके रख लें यह काड़ा लंच और डिनर के आदे गंटे पहले एक चम्मच काड़ा लें पानी के साथ में डियाबिटीस को कंट्रोल करने के लिए स्वस्तादते अपनाएं, ब्लड ग्लुकोस लेवल को संतुलन में रखें, योगा, प्राणायम और मेडिटेशन का रेगुलर अभ्यास करें, मेंटली और फिजिकली फिट रहें, अपने आपको एक्टिव बना के रखें तो आज के लिए इतना ही, आपको वीडियो कैसा लगा, कमिट वोक्स में बताएं, अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर कीजिएगा वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, जब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखें, धन्यवाद